गुड मॉनिंग अलॉफ इस्टोडेंट्स वैलकम टू डेफोडिल्स ओनलाइन क्लासेज मैसेल्फ दिपंद कुवार शर्मा फ्रॉम डेफोडिल्स पब्लिक स्कूल आप सभी ने अपनी एजुकेशन को अच्छे से स्टार्ट कर दिया होगा जो भी लेक्चर्स वीडियो स्कूल से प्रोवाइड हो रहे हैं आप उन्हें देख भी रहे होंगे और उनसे अपनी रीडिंग को स्टार्ट भी कर दिया होगा और जो भी बर्ख आपको PDF से हो या इस स्खूल में districts के द्वारा board पर write कर वाया गया हो आप उसे अपनी particular notebooks बनाएं उसमें उसको write करें और teachers को भी send करें जिससे आपका homework भी चेक हो सकें। तो class 4th के सभी students अपनी बुक का page number 8 open कर लें तो हम इंगलिस की बुक में हम फर्ष्ट चैप्टर दा स्कॉलर्स मदर टंग उस ब्यक्ति की मातर भासा के बारे में पढ़ रहे थे प्रशिद्य ब्यक्ति तो हमने देखा कि बीरवल और अकवर की कहानी थी कि एक बार अकवर के दरवार में एक बहुती बुद्धिमान उसlavी को चैलेंज दिया कि वेख कैसा ब्यक्ति था एक ही प्रश्ण का कई भासाओं में जवाब देने वाला ब्यक्ति था तो हुसने अपने सभी को चैलेंज लगाकि अगर कोई भी मेरी मातर भासा को बता सकता हो तो बताए ठीक है उससे कई लोगोंने आसा सुनकर प्रेश्न भी किये तो उसने कई भासा में उनकी उत्तर भी दे दिये तो ऐसे आगे हम पढ़ते हैं वन डे एक दिन दा एंपरर राजा एंड दा स्कॉलर जो एंपरर था समराट यानी अकवर एंड दा स्कॉलर और उसके सैनापती वर इस्ट्रोलिंग घूम रहे थे आबराओ की तरह इन दा रोयल गारडन जो राज महल था उसके बगीचे में घूम रहे थे सडनली अचानक दा स्कॉलर चैलेंज दा एंपरर जो इसकॉलर था जो वो व्यक्ति था प्रसिद उसने चैलेंज लगाया दा एंपरर राजा से ही सेड उसने कहा यावर हाइनेस यह तुमारा भग्य होगा वाई की तुमारो यावर कोट्री शुड टैल मी की यह तुमारा भग्य होगा कि तुम कल यौवर कोटे तुमारे दरवार में शुड बता सके मी यानि मुझे कि मेरी मातरवासा क्या होगी यह मेरा भग मैं बहुत अच्छा मानूंगा कि अगर आपके दरवार में से कोई भी मुझे यह बता सके कि मेरी मातरवासा क्या है कि वो सब लोग ऐसा करने में अगर ऐसमर्थ हुए या फैल हो गए तो ऐसा करने में अगर वो सब फैल हो गए तो मैं यह मानूंगा कि आपके दरवार में मुझ जैसा बुद्धिमान कोई भी नहीं है कि मैं यदि अगर वो सब क्या हो गए फैल हो गए इसका जवाब देने में तो मैं यही मानूंगा कि मेरे जैसा बुद्धिमान आपके दरवार में कोई भी नहीं है तो देखिए वेन एवरीवन जब एवरीवन इन दा कोट प्रतेग व्यक्ति कोट में प्रतेग व्यक्ति एक्सप्रेश्ट बतला सका दियर इन एविलिटी टू जज़ दा सकॉलर्स मदर टंग कि जब प्रतेग व्यक्ति उस दरवार में उस जो महान व्यक्ति था उसकी मातर भासा को बताने में योग नहीं हो सका जब सब लोग उसे पूछा गया कि बताओ भी इसकी मातर भासा क्या है तो सभी जो दरवार में बैठे हुए थे ना तो सब पे उसका किसी पर भी आंसर नहीं दिया गया अकवर टंड तो फिर अकवर मुडा टू बीरवल बीरवल की और बीरवल बीरवल मुस्कुराया और सैड कहा I accept your challenge कि मैं तुमारे challenge को स्विकार करता हूँ किसने कहा बीरवल ने उस scholar से कहा बट लेकिन I need some time मुझे कुछ समय की आविशकता होगी देखो मैं answer तो दे दूँगा लेकिन मुझे कुछ समय और चाहिए कि मैं पता लगा सको आपकी मात्रवासा क्या है Maybe till tomorrow morning कब तक कल सुभे तक का समय मुझे दे दीजिए तो मैं आपकी मात्रवासा का बता दूँगा Time barge granted Time उसको दे दिया गया बीरवल को time दे दिया गया and or the court was dismissed और जो वो दरवार था वो dismissed यानि खतम कर दिया गया उस समय that night उस रात बीरवल बेंट बीरवल गया to the scholar's quarter scholar के quarter यानि जो जहां पर रोका हुआ था ना scholar वो प्रसिद्ध व्यक्ति वहां वो गया and or quietly चुपचाप entered entered यान प्रवेश किया his bedroom उसके जो सोने वाला कमरा था जिसमें वो सो रहा था उस कमरी के अंदर उसने बीरवल जी ने enter यान प्रवेश कर गए when जब the scholar was first asleep जब वो वो व्यक्ति था वो बहुत ही घहरी नीन में सोया हुआ भीरवल टिकल्ड his ear with hay तो भीरवल ने उसकी कान में एक लकड़ी होती है चोटी सी वो डाली उसके कान में उसने एक लकड़ी डाली ठीक है इससे आगे हम color reading करेंगे तो guys आपको यह समझ में आया होगा ऐसे उम्मेद रखता हूँ अगर कोई भी problems आए आप भी इसके एक बार reading करना अच्छे से read करोगे तो आपको भी समझ में आएगा ओके thank you stay home stay safe